जोहार, जय झारखंड। साथियों, आज आप लोग के बीच खास बातचीत के मौके पर आए हैं। विषय यह है कि पिछले तीन दिनों के अंदर पुलिस प्रशासन के द्वारा मुझे दूसरी बार धमकी भरा फरमान मेरे अस्थाई घर का पता में दो दो गाड़ी पुलिस पहुंचकर थमाया गया और यह कोई नई बात नहीं है। और उस धमकी भरा फरमान में जो आरोप लगाया गया है, यह आरोप के बारे में हम थोड़ा बहुत बताएंगे। उसके बाद ऐसा क्यों किया जा रहा है ये आप लोग भी मुझे विचार दीजिएगा कि हम कहाँ गलत हैं। इसमें आरोप लगाया गया है जैसे कि ये लालपुर थाना कांड संख्या दो सौ इक्यावन का ये कांड संख्या है और इसमें जो धारा आरोप लगाया गया है इसमें धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ इकचालीस, तीन सौ तेईस, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ तिरपन, एक सौ अट्ठासी, दो सौ उनसत्तर, दो सौ सत्तर भारतीय दंड विधान एवं इक्यावन आपदा प्रबंधन अधिनियम। इसके अलावा और कुछ कुछ और धारा है। इतना आरोप मुझ पर लगाया गया है। और आश्चर्य की बात यह है कि झारखंडी हित को लेकर के, झारखंडी छात्रों का रोजगार को लेकर के, हक अधिकार को लेकर के, खास करके नौकरी का जितने भी आंदोलन हो, चाहे झारखंड की कोई भी राजनीतिक दल के द्वारा किसी भी प्रकार का कार्यक्रम रखा जाता है, तो मेरा दो पता है, एक घर का अपना अस्थायी पता और एक रांची का वर्तमान वर्तमान पता। ये दोनों पता पर पुलिस द्वारा मुझे Notice दिया जाता है हर बार। आखिर क्यों मुझे इतना परेशान किया जाता है, चाहे कार्यक्रम किसी का रहे। मतलब इतना डर कि अगर झारखंडी हक अधिकार का बात होगा तो Devendra nath mahato का कुछ न कुछ वहाँ किसी न किसी प्रकार का अपना योगदान होगा, शायद इसीलिए। और मेरे पास आज इतना फाइल तैयार हो गया है प्रशासन का के द्वारा दिया हुआ Notice का। और जैसे ही कार्यक्रम पहुंचता है, प्रशासन के आला अधिकारियों के द्वारा चौबीस घंटे से पहले ताबड़तोड़ ताबड़तोड़ फोन आता है और कहता है कहाँ है, अभी एसडीओ ऑफिस आइए, अभी थाना के पास आइए, अभी यहाँ आइए, चौबीस घंटा पहले हिरासत दीजिए। अरे भाई, हम यहाँ का पुलिस पुलिसी कार्रवाई से हम इस पहले पहले तो तंग होते थे, परेशान होते थे, लेकिन अब नहीं, अब हम मजबूत हो गए हैं। और कहा भी गया है कि हीरा को, सोना को जितना घिसिएगा ना वो उतना चमकता है। और साइंस में हम लोग पढ़े भी हैं, नौ क्लास में भी पढ़े हैं, ग्यारहवीं क्लास में भी पढ़े हैं। यह न्यूटन का लॉ भी कहता है कि जिस चीज को जितना दबाइएगा वो उतना ही उठता है। और उसी प्रकार मेरे साथ आज हो रहा है। आज जब से हम होशो हवास आ, मेरा आया है और जब जब जहाँ जहाँ मुझे दिखा है कि अन्याय हो रहा है, हक अधिकार का हनन हो रहा है, शोषण हो रहा है, तो हम अपना सक्षम के अनुसार ईमानदारी और समर्पित भावना से अपना शत प्रतिशत दे करके अपना आवाज़ उठाने का हमेशा कोशिश किए हैं। लेकिन हर बार की भांति अबरी बार का जो रवैया है, पुलिस का एक जो रवैया नहीं होता है तानाशाही वाला रौब जिसको कहते हैं, वर्दी का रौब, कई मूवी में देखते होंगे आप लोग कि किस तरीके से किसी को झूठे आरोप में फंसा देना, किसी को जो दबे कुचले हैं, जो गरीब हैं, जो बड़े बड़े लोगों के हित के लिए कैसे काम करते हैं, उसको कैसे दबा देते हैं, कैसे मार देते हैं, कैसे पीट देते हैं और गलत माने झूठा फर्जी मुकदमा के तहत फंसा देते हैं, जेल भेज देते हैं। लेकिन आज तमाम लाइव सुनने वाले सोशल मीडिया के सभी साथियों से हम आज कह देना चाह रहे हैं कि ये सरकार के इशारे में जो प्रशासन मुझे प्रताड़ित कर रहा है, जो मुझे शोषण और अत्याचार कर रहा है और जो कोशिश कर रहा है कि छात्रों के आवाज़ को दबा दें, और यह प्रयास उसी समय किया जा रहा है जिस समय माननीय मुख्यमंत्री साहब का एक ऑडियो सर्वे किया जा रहा है। अरे एक ऐसा ऑडियो सर्वे कि ऐसा सर्वे शायद कहीं दुनिया में नहीं होता है। ऐसा जैसे प्रचार करता है बाकी लोग, वैसे यहाँ की सरकार सर्वे कर रहा है। जैसे कभी रिचार्ज खत्म होता है तो उधर से कॉल आता है आपका सेवा समाप्त हो गया है, दो दिन के अंदर अंतर्गत आप रिचार्ज नहीं करते हैं तो अस्थायी रूप से आपका सेवा समाप्त हो जाएगा। अब उधर से सुन सकते हैं, इधर से बोल नहीं सकते हैं। मतलब एक ऐसा मुख्यमंत्री महोदय राय मांग रहे हैं कि वो सिर्फ बोलेंगे, राय जिसको मांगा जा रहा है उसका राय को उधर से सुनेंगे नहीं, और वह भी उसके चिंटू पिंटू टीम के द्वारा। तो इसीलिए मेरा भविष्यवाणी है कि जो सर्वे किया जा रहा है उसका रिजल्ट पहले से तय है, निश्चित रूप से तय है। और आप लोग देख लीजिएगा एक महीना चाहे पंद्रह दिन, बीस दिन, डेढ़ महीना, क्योंकि नौकरी देना इसको पड़ेगा। कुछ छात्र लोग सोचते हैं कि हमें परीक्षा देना है, परीक्षा देना है, कुछ से हो जाए, कैसो भी हो जाए, हमको परीक्षा देना है। मेरे भाइयों बहनों, परीक्षा तो होगा और आपको नौकरी होगा, लेकिन यहाँ दो बात है, या तो आपको नौकरी होगा या आपका नौकरी को बेच दिया जाएगा, दोनों में से एक होगा। और यहाँ का जो बाहरी तंत्र है, जो एक गैंग है, गैंग जो जिसका गैंग का मॉनिटरिंग दिल्ली से होता है, जिसका गैंग का मॉनिटरिंग पटना से होता है, यूपी से होता है, और हम पिछले रिकॉर्ड के आधार पे, हम फैक्ट के आधार पे प्रैक्टिकली हम बात कर रहे हैं। जूनियर इंजीनियर का जो क्वेश्चन लीक का आरोपी का गिरोह है, वो उसका वास्ता पटना से है, दिल्ली से है, यूपी से है। यहाँ जेएसएससी का बात करें या जेपीएससी का बात करें या संस्था का सदस्य कमेटी का बात करें या परीक्षा लेने वाले एजेंसी का बात करें, सबका एगो गिरोह गैंग जिसका वास्ता दिल्ली, हैदराबाद, पटना, यूपी तमाम जगहों से है। और ये लोग इतना मजबूत हो गया है अपने आप में कि ये, ये लोग छोटा मोटा साधारण लड़ाई से ये लोग का गैंग गिरोह टूटने वाला नहीं है, खत्म होने वाला नहीं है। इस चीज को हम प्रैक्टिकली हम देखे हैं, क्योंकि बिनासेस कंपनी को देखिए आप, जो सातवीं से दसवीं जेपीएससी का परीक्षा लिया था, आप जो जूनियर इंजीनियर का परीक्षा लिया था, तो हम भविष्य देख रहे हैं कि नौकरी बेचने का पूरा प्लानिंग किया जा रहा है।
अच्छा, आपके द्वारा आपको पुलिस अभी तक कितनी बार Notice भेजी?
अभी तीन दिनों के अंदर मुझे दूसरी बार Notice ही नहीं, एक धमकी भरा फरमान है। और पुलिस जाकर के सीधे उल्टा पुल्टा बात करता है, कहता है कि Devendra nath mahato कहाँ है, Devendra nath mahato क्या उल्टा पुल्टा काम कर रहा है, उसका उसका ही सब काम है, उसको समझ में नहीं आता है कि इस तरह से घर वाला को बोला, घर वाला तो भाई हमारा परिवार एक ऐसा परिवार है कि मेरा आंदोलन जीवन से पहले मेरा घर का दादा परदादा से लेकर पूरा पीढ़ी दर पीढ़ी तक कोई थाना का दरवाजा तक नहीं देखा था। लेकिन आज आंदोलन करके हम क्या गुनाह किए हैं कि आज हर दो दिन में पूरा धमकी भरा फरमान मेरे घर में थमाया जा रहा है और हमको खोजा जा रहा है और दस ग्यारह धारा के साथ आरोप बनाया जा रहा है। तो क्या गारंटी है कि आने आने वाले दिनों में हमको क्या क्या आरोप लगा दिया जाएगा? हमको हमको किडनैपिंग का आरोप लगा सकता है लोग, हमको जो है कि बलात्कारी का आरोप लगा सकता है लोग, हम लोग अवैध धंधा काला धंधा का आरोप लगा सकता है, इन लोग को किसी को जो कपड़ा फाड़ने का आरोप लगा सकता है। हमको जेल भेजना है जेल भेज दे, हमको आजीवन कारावास देना है दे दे, लेकिन सच क्या है ये जनता जाने, मेरा इतना ही मंशा है। आप लोग कान खोल के एकदम स्पष्ट सुन लीजिए, मेरा किसी प्रकार का, हम 24 घंटा रे भैया, 24 घंटा में हम तो आंदोलन में डूबल रहते हैं, रात 2 बजे तक हमारा नींद नहीं आता है। आज से मेरा 4 साल पहले का फोटो देखिए, मेरा अभी का फोटो देखिए, आपको अंतर पता चल जाएगा। मेरा चिंतन से नींद नहीं आ रहा, सिर्फ आंदोलन और छात्र का भविष्य को लेकर के हम दिन और रात सोच सोच के परेशान हैं। हम कहाँ क्या करने जाएंगे? हमरा जैसा दुबला पतला आदमी, हमरा जैसा सीधा साधा साधारण आदमी, मेरा घर परिवार का पूरा पता कर लीजिए, किसी का कोई एक आरोप नहीं है, कोई थाना का दरवाजा तक आंगन तक नहीं पहुंचा है। और आज मेरे ऊपर जो धारा लगा है, इस धारा के बारे जब हम कानूनन विशेषज्ञों से हम जानकारी लिए तो वो लोग कह रहा है कि अरे देवेंद्र, आपको तो किसी में नहीं छोड़ा है, इतना आरोप तो राज्य का सबसे बड़े आतंकवादी और सबसे बड़े नक्सली पर भी नहीं लगा है। अब बताइए, इस तरह का विडम्बना। और आज हम छुप छुप के जी रहे हैं। मेरा रांची का जो है कि हमको मेरा मकान मालिक जहाँ रहते थे वो हमको खाली करा दिया गया है। इससे पहले जहाँ जिस जिस दोस्त के पास थे वहाँ पे गाड़ी नहीं घुसता था, एक किलोमीटर पहले गाड़ी रख करके पुलिस दो तीन डीएसपी के साथ जो है कि पैदल जाके हमको उठा के लेके आया। जिसके पास रुके थे बेचारा को सुबह में उसको भी खाली करा दिया गया। आज हम गुप्त जगह में एक जगह है मेरा साथी और, और हमको ट्रेस किया जा रहा है हम कहाँ कहाँ हैं, जहाँ जाते हैं वहीं पहुंचता है
छात्रों के साथ है, छात्र आप देख रहे हैं भारत का
छात्र के साथ। और मेरे छात्रों को भी ट्रेस किया जा रहा है कि अगर मेरा हम स्विच ऑफ कर रहे हैं तो इस छात्र को भी जो मेरे साथ रहते हैं, मेरे साथी आंदोलनकारी साथी लोग, इन लोग को भी ट्रेस किया जा रहा है। और हमको पूछा जा रहा है कि पहला Notice का तीन दिन हो गया, आप नहीं आए इसलिए दूसरा Notice दे दिए। हम आंदोलन छोड़ के कहाँ हम Notice के पीछे जाएंगे? मेरा आंदोलन साथी को हम कब और कैसे छोड़ देंगे? इसीलिए हमको बाध्य ना किया जाए, हमको परेशान ना किया जाए, और परेशान हम होंगे भी नहीं। आप चाहे हमें Notice के माध्यम से धमकी दीजिए, हम 50% ओपन ऑल India के लिए झारखंडी छात्रों का जो हक के लिए जो सीट है उसको बाहर हम स्वीकार नहीं करेंगे, हम नहीं करेंगे। सुन लीजिए हेमंत सोरेन जी, आप डीजीपी को लगा दीजिए, डीआईजी को लगा दीजिए, एसपी, शरीर में सांस रहेगा, हम हर जुर्म, शोषण, अन्याय के खिलाफ हक अधिकार के लिए हम अंतिम सांस तक लड़ेंगे और ये लड़ के रहेंगे और ये कतई स्वीकार नहीं करेंगे 50% ओपन। चाहे हमको जंगल झाड़ में, पहाड़ में के अंदर में, हमको खेत के भीतर का गुफा में हमको हमको बांदर भालू के साथ हमको क्यों ना बिताना पड़े, हमको कोई शौक नहीं है कि हम फ्लैट में रहें, हम एसी में रहें, हम सोफा में सोएं, हम पलंग में सोएं, हमको इस सब का कोई शौक नहीं है। हम जिसको जिसको पढ़े हैं, भगत सिंह हो, चाहे बिरसा मुंडा हो, चाहे निर्मल महतो हो, चाहे विनोद बिहारी महतो हो, सबने ही संघर्ष सिखाया है कि हमको कोई शौक नहीं है कि हम गाड़ी घोड़ा में, फ्लैट में, एसी में, सोफा में, पलंग में सोएं। हम अभी तो यहाँ वहाँ रांची में जगह जगह छुप छुप के रह रहे हैं। हमको ज़रूरत पड़ेगा तो हम जाके जंगल के बीच में, पहाड़ में भालू बांदर के साथ हम बिताएंगे, लेकिन हम आंदोलन अंतिम सांस तक नहीं छोड़ेंगे, चाहे जो हो जाए, क्योंकि सच है, मेरे साथ कानून है और हम संविधान को मानते हुए हम अपना काम करेंगे।
आगे आपका क्या निर्णय होगा? इतना Notice भेजा जा रहा है, अगर आपको उठा लिया जाएगा तो।
अभी तो जिस प्रकार से रवैया, तानाशाही रवैया प्रशासन कर रही है, मेरे घर के लोग भी बहुत परेशान हैं। घर के लोग तो कह रहे हैं कि शुरू शुरू में जब Notice आया तो क्या क्या तुम लोग करते हो, पुलिस आता है तुम लोग यही सब काम करते हो, पढ़ाई लिखाई करते हो कि क्या करते हो, ये सब सुनाया गया। फिर जब समझाए Notice के बारे में तो फिर मेरा पिताजी भी अब तो बोल दिए हैं कि बेटा तुम लोग राज्य के लिए नहीं लड़ोगे तो कौन लड़ेगा रे।
बिहारी लोग लड़ेगा का, बाहरी लोग लड़ेगा का? तुम लोग लड़ो, सब एकजुट होके लड़ो। तो मेरा सब साथी लोग जाके मेरा पिताजी को बोल दिया है कि चाचा हम लोग सब एकजुट हैं, आप लोग को घबराने का नहीं है, हम लोग जो है कि अब लड़ाई आगे अंततः लड़ेंगे और झारखंड को अपने आंखों के सामने जीते जी हम लोग को बिकने नहीं देंगे। हम लोग इस लड़ाई में लड़ते लड़ते सही जो हो जाएंगे तो वह भी हमारे लिए गर्व की बात होगा, वह भी हमारे लिए शान की बात होगा। लेकिन अपने आंखों के सामने 50% ओपन कर देगा तो इसको हम लोग स्वीकार नहीं करेंगे, चाहे इसका अंजाम कुछ भी हो जाए।
नियोजन नीति हो ये सब के लिए आप छात्रों को जो है आंदोलन करने के लिए बोलते हैं, तो छात्र अभी आंदोलन करेंगे या तैयारी करेंगे कि ये जो है नियोजन नीति के बाद वैकेंसी भी आनी है?
जी, बहुत अच्छा सवाल है आपका कि ऐसा हम तो बार-बार संदेश देते हैं छात्रों को, और ये हमारे आदरणीय झारखंड पितामह विनोद बिहारी महतो जी का भी एक संदेश है, पढ़ो, हक अधिकार के को समझो और हक अधिकार के लिए लड़ाई करो, संघर्ष करो, पढ़ो और लड़ो का संदेश भी दिए हैं। चूंकि राज्य की स्थिति ऐसा है, हम तो चाहेंगे पढ़िए लिखिए, समय बहुत कीमती है, पढ़ाई लिखाई में जरूर दीजिए, लेकिन हालात ऐसा है, स्थिति ऐसा है, परिस्थिति ऐसा है कि हमारा जो सिलेबस है कि जेपीएससी का ये सिलेबस है, चाहे जेएसएससी का पीजीटी का ये सिलेबस है, आपका सीजीएल का ये सिलेबस है, पंचायत सचिव का ये सिलेबस है, दरोगा का ये सिलेबस है, सिपाही का ये सिलेबस है, उस सिलेबस को पढ़िए और उस सिलेबस में एक टॉपिक ऐड कर दीजिए, आंदोलन, और उसको सिलेबस के ही हिसाब मान के चलिए। क्योंकि उसको जब तक आंदोलन को सिलेबस में नहीं जोड़े नहीं जोड़िएगा तब तक आपको सिर्फ परीक्षा लिखने का खुशी होगा, आपको नौकरी मिलने का कभी लड्डू और खुशी, लड्डू खाने नहीं मिलेगा और खुशी नहीं मिलेगा। और यह हम इसलिए बोल रहे हैं कि 2016 से पहले का जितने भी नियुक्ति हुआ है, गिने चुने एका दुक्का झारखंडी का होता था, उसके बाद उसमें झारखंडी का होता ही नहीं था। इसीलिए हर बार आंदोलन हो गया और 7 साल से सिर्फ और सिर्फ झारखंडी लोग का हित में नौकरी हो बोल के यहाँ कोई परीक्षा नहीं हुआ है कि थोड़ा इंतजार करेंगे और झारखंडी हित में हम लोग नियोजन नीति बनाएंगे। अब बताइए 50% अगर ओपन करना ही था तो हेमंत सोरेन जी 3 साल हमारा समय क्यों बर्बाद किए? अगर पढ़ाई छोड़ के हम आंदोलन में जाते हैं तो लगता है समय बर्बाद होता है, तो ये हेमंत सोरेन जी इसीलिए ना 3 साल लिए कि हम किसी भी हाल में बाहरियों को हम नौकरी नहीं देंगे, तृतीय और चतुर्थ वर्ग में हम झारखंड में झारखंडियों को देंगे, जिस प्रकार बाकी राज्यों में अपने अपने राज्यवासियों के लिए होता है। और अगर दूसरे हाथों के लिए जाएगा तो हम पढ़ के ही और तैयारी करके ही क्या करेंगे? हमारा पढ़ के और परीक्षा दे के खुशी नहीं होना चाहिए, हमें नौकरी मिलने का खुशी होना चाहिए। और बाहरी स्टूडेंट आएंगे तो क्या होगा, उसका बाप का अवैध धंधा, काला कमाई, उसका जो है कि टेबल के, उसका बेटा पढ़ाई से नौकरी नहीं लेगा, उसका बाप टेबल के नीचे 20 करोड़ 25 करोड़ देगा और नौकरी खरीद लेगा। और हम जैसे झारखंडी गरीब किसान का बेटा, हम लोग का बाप दादा कोई मिस्त्री का काम करता है, कोई लेबर का काम करता है, कोई रेजा का काम करता है, कोई खेत में खलिहान में काम करता है, तो कोई ड्राइवर खलासी का काम करता है। और जो डेली का जो है कि हमारा जीवन यापन खाने का खुद ही नहीं है, कोई गोतिया घर में ब्याह शादी होता है तो ले जाने का कपड़ा नहीं है, हैं? और जो है कि हमारा सब्जी जो है कि 5 रुपया किलो, 1 रुपया, 2 रुपया किलो भी गोभी बीच बिक रहा है। तो ऐसी परिस्थिति में हम जीवन यापन करें कि नौकरी के लिए हम पैसा दे सकते हैं, और हम लोग को तो पहुंच भी नहीं है झारखंडियों का, क्योंकि क्वेश्चन लीक करने वाला, परीक्षा आयोजन करने वाला एजेंसी सब आपके यूपी, दिल्ली, हैदराबाद, बिहार के हैं, तो हम लोग को तो पहुंच भी नहीं है। तो इसीलिए हर वो लोग ब्लूटूथ लेके परीक्षा लिखने घुसेगा, हम लोग तो ब्लूटूथ कनेक्ट भी करने नहीं जानते हैं, जंगल झाड़ का आदमी, तो हम लोग कहाँ से परीक्षा दे के हम लोग नौकरी पाएंगे। ब्लूटूथ आएगा, ब्लूटूथ लेके जाता है। कई बार पकड़ाया है कि परीक्षा में ब्लूटूथ से सेटिंग वेटिंग करके जो है कि रिजल्ट आ गया है। और जेपीएससी में आप लोग ने देखा अजूबा रिजल्ट कि एक क्लास में जितना बैठा सब का सब सीरियल वाइज पास। ऐसा पास तो पहला क्लास में नहीं होता है। एक दुगो एक से यदि 50 रोल नंबर रहेगा तो एक दुगो फेल पहला क्लास से दूसरा क्लास जाने में भी होता है। लेकिन जेपीएससी का परीक्षा 3 गो ऐसा सेंटर था कि उस कक्षा में जितना बैठा है बैठबो नहीं किया है वैसा, मैंने जितना का सिर्फ बहुत कोई तो दूसरा जगह भी बैठाया होगा, मैंने जितना का वहाँ सीटिंग था, जितना बैठा था टोटल का टोटल पास। पता नहीं कॉपी भी काटता है कि नहीं इन लोग। इसीलिए यह झारखंडियों के लिए अंतिम लड़ाई का अंतिम दौर है। इस वक्त अगर हम लोग नहीं लड़ेंगे पढ़ाई के साथ साथ, तो याद कीजिएगा, हम आज ही भविष्यवाणी कर दे रहे हैं कि आने वाला पीढ़ी दर पीढ़ी जो है कि लड़ नहीं पाएगा और यहाँ का नस्ल भी खत्म हो जाएगा और झारखंड को बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता है। और यहाँ के सरकार तो जिस प्रकार कोयला, बालू, यहाँ के खनिज संपदा को खुले तौर पे बेच रहा है, अब उसी प्रकार यहाँ के नौकरी को बेचने का टेंडर ले लिया है। टेंडर हम इसलिए ले लिया, हम कह रहे हैं कि एक तो ऐसा नियोजन नीति लाया था जो रद्द हो गया, और ये कोई भूल नहीं था, यह एक सुनियोजित नीति था कि हम नौकरी न दें और आगे जाके रद्द हो जाए। यह इसलिए करें कि जब 3 साल पहले ही जब कोर्ट में चैलेंज हुआ, हुआ था, उसी समय स्पष्ट रूप से माननीय चीफ जस्टिस ने इसको प्रेस विज्ञप्ति जारी कर कहा था कि यह असंवैधानिक है। उसके बावजूद भी उसको कंसिडर नहीं किए, सीरियस नहीं हुए। और सुप्रीम कोर्ट से मुकुल रोहतगी तो कपिल सिब्बल को बुला बुला करके तीन साल लड़े, चार पाँच करोड़ खर्चा भी किए और अंततः रद्द हो गया। रद्द होना पहले से मालूम था इसको, और जब सात साल ऐसे कर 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 करके बिता दिए, छात्र परीक्षा को लेकर के पागल हो गए, परेशान हो गए, तंग आके अपने बोलेगा कि कुछ नीति देके परीक्षा ले लो। ये मजबूर किया गया छात्र को, और ये मजबूरन बस ये बात कर रहे हैं कि कुछ करके हमें सिर्फ और सिर्फ परीक्षा ले लीजिए। जैसे नहीं बोला जाता चलो प्यास से पागल हो गया है, कोई धूप में, कड़की धूप में कोई राजस्थान में घूम रहा है, कोई उपाय नहीं है, कहीं कोई व्यवस्था नहीं हो रहा है, अरे भाई जान जा रहा है, पानी नहीं मिल रहा है, हम पेशाब ही पी लेते हैं। यही स्थिति पैदा किया झारखंडी छात्रों को कि चलो सात साल परीक्षा मत लो, बाल पक गया, उम्र बीत गया, बूढ़ा माँ बाप परेशान है, दवाई नहीं मिल रहा है उसको, शादी नहीं हो रहा है, भाई का सपना पूरा करना है, तो क्या करेंगे भाई? मजबूर छात्र बोल देंगे किसी तरह परीक्षा ले लीजिए, किसी तरह परीक्षा ले लीजिए। ये तो पैदा किया गया सिचुएशन, और मजबूरी का फायदा उठा करके यही अब सर्वे का नाटक किया जा रहा है पिंटू टीम के द्वारा।
अभी एग्जाम नहीं हो रहा है, लेकिन जिसका जो उम्र पार हो जा रहा है उसका क्या होगा?
तो ये बहुत दुर्भाग्य है, और हम इसीलिए कह रहे हैं कि जब लास्ट परीक्षा हुआ था उस समय से पाँच साल उम्र में छूट देना बहुत आवश्यक है झारखंड की स्थिति को देखते हुए। दो हज़ार ग्यारह से इधर जो है कि दो हज़ार पंद्रह में वैकेंसी भरा था, तो उससे उससे पिछले मैंने दो हज़ार ग्यारह से पिछले पाँच साल तक का उम्र सीमा में छूट दिया जाए और खतियान आधारित नियोजन नीति जो बिहार में लागू है उसको लागू करके तुरंत सबको परीक्षा लिया जाए और सिर्फ और सिर्फ झारखंड में झारखंडियों का हो। पचास परसेंट तो झारखंडियों का होगा, वो भी ये कोई हेमंत सोरेन जी का मेहरबानी से नहीं, वो तो बाबा साहेब अंबेडकर का संविधान है कि यहाँ छब्बीस परसेंट एस टी का रिजर्वेशन, चौदह परसेंट एस सी का सॉरी दस परसेंट एस सी का रिजर्वेशन और ओबीसी का चौदह परसेंट रिजर्वेशन, टोटल forty nine point five अभी इंक्लूडेड ई डब्ल्यू एस दस परसेंट मिला के साठ परसेंट। ये तो संविधान का देन है, ये कोई हेमंत सोरेन का मेहरबानी नहीं है कि फिफ्टी परसेंट भी झारखंडियों को मिल रहा है। ये लोग का बस चले तो पूरा हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट भेज देगा, लेकिन एक सरकार का कर्तव्य है, उसको अधिकार है, उसको संविधान का अनुच्छेद सोलह का चार उसको ये अधिकार देता है कि वंचित छात्रों के लिए उसको नौकरी को संरक्षित करे, उसके लिए रिजर्व करे। तो ये अपना अधिकार का पालन क्यों नहीं कर रहा है? और यहाँ के ब्यूरोक्रेट्स, यहाँ के आईएएस लोग तो चाहते ही नहीं है कि यहाँ के नौ, नौजवानों को कि यहाँ के बाहरी दलाल दरोगा बनेगा, यहाँ के बाहरी दलाल सीओ बनेगा, यहाँ बाहरी दलाल बीडीओ बनेगा, तो हम यहाँ का कोयला को बेच सकते हैं, हम यहाँ का बालू को बेच सकते हैं, हम यहाँ का पत्थर को बेच सकते हैं, और यहाँ के सारे चीज़ों को बेच दिया जाता है। और मेन यहाँ अथा पैसा है, इसीलिए अथा पैसा इन लोग को नज़र पे जो है कि लग गया है और उसको लूटने के लिए ये लोग इस तरह का साजिश रचता है। तो हम तो यही कहेंगे कि लूटने नहीं देंगे। अब चूंकि सबका एगो अंत होता है, अति का अंत होना ये प्रकृति का नियम है। जैसे खून होता है, खून टपकेगा तो जमेगा, खून तो खून होता है, जो टपकता है तो जमता है। उसी प्रकार जुर्म तो जुर्म होता है, जो अति होता है तो मिटता है। क्या इसीलिए अब तो, आ, एक बहुत बड़ा अपने कंधों में जिम्मेवारी है और ये परीक्षा की घड़ी है। ये हम लोग का सब्र का परीक्षा हो रहा है कि मजबूरी स्थिति में छात्र क्या निर्णय लेंगे। इसलिए आप लोग सभी छात्र से मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है, विनती है, आग्रह है कि हे छात्र लोग, हम समझ सकते हैं कि आप लोग का क्या दर्द बीत रहा है, क्या तकलीफ बीत रहा है, क्योंकि आप लोग को मजबूरन किया गया है। लेकिन यह सब्र की परीक्षा है कि आने वाले झारखंड का भविष्य क्या होगा। इसलिए आप लोग सबको चट्टानी एकता का परिचय दीजिए। और कुछ लोग जो गुमराह कर रहे हैं कि ये परीक्षा हो जाए, किसी तरह परीक्षा हो जाए, वैसे लोगों को चिन्हित कीजिए कि कौन ऐसा रेमर फैला रहा है कि झार-, गैर झारखंड, झारखंडी अहित वाला नीति का समर्थन कर रहा है। आपका तय हो जाएगा कि कौन आपके हित में बात करता है, नहीं करता है। वक्त ही परीक्षा लेता है कौन आपके साथ रहता है कि नहीं रहता है। तो जो गुमराह कर रहा है उसको चिन्हित करिए, उसको पहचानिए, वो आपके हितकारी नहीं है।
ये थे Devendra nath mahato, जो कि आपने देखा कि इनके ऊपर कितने एफ आई आर दर्ज की जा रही है और इन्हें उठाने के प्रयास किया जा रहा है।
देवेंद्र नाथ महतो जी से अभी आप लोग लाइव में जुड़े हुए थे।